पड़ने लगी है। लेकिन इस दौरान हमारे प्रधानमंत्री के लिए जो व्यवहार वहां किए गए हैं वो काफी आपत्तिजनक हैं और इसकी हम निंदा करते हैं। एक के बाद एक कई ऐसे वीडियो फुटेज सामने आए हैं जिसमें हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के खिलाफ लोगों का गुस्सा बहुत ही गलत तरीके से निकला है, बेहद शर्मनाक और निंदनीय भी है। आप अपने स्क्रीन पर यह विजुअल देखिए। इस विजुअल में आप देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जी का पुतला है, कटआउट कह सकते हैं आप इसे, और इसमें जूते की माला उन्हें पहना दी गई है और फेस ऑफ टेररिस्ट तक कहा जा रहा है। क्या हमारे प्रधानमंत्री मोदी के साथ यह सुलूक भारत बर्दाश्त करेगा? हम इसकी कड़ी निंदा करते हैं, लेकिन जिस तरीके का विजुअल सामने आया है उसके मुताबिक इन लोगों का मानना है कि प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा जो है आतंकवादी से तुलना करके ये दिखा रहे हैं। अब ऐसे में सवाल यह उठता है कि अमेरिका की सड़कों पर इस तरीके से विरोध क्यों हुआ? अमेरिका भी एक
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को Abu Faisal की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को Abu Faisal की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरकेफ बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ हैं और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ हैं, क्योंकि आपका ये भाई आप लोगों को उस दुनिया भर की ख़बरें आप लोगों के खिदमत में पेश कर रहा है। जितना हो सकता मेरे से इंशाअल्लाह कर रहा हूँ और करते रहूँगा इंशाअल्लाह। मैं किसी के बाप से डरने वाला नहीं हूँ, क्योंकि ये लोग बहुत कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से मेरे को रोका जाए, सच्चाई बताने से, हकीकत बताने से, इनके पर्दे फाश करने से, इनके घिनौने चेहरे बेनकाब करने से रोकने की बहुत कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैं रुकने वाला नहीं हूँ, क्योंकि ये काम तो एक ज़माने से करते हुए आ रहा हूँ और करते रहूँगा, क्योंकि आप लोगों के प्यार के अलावा अल्लाह का साथ है मेरे साथ इंशाअल्लाह, जो कि हमेशा रहेगा इंशाअल्लाह। बहरकैफ ये हमारे देश के प्रधानमंत्री का हाल तो आपने देख लिया, क्योंकि हमने पहले ये जब ज़बरदस्ती जब जाने के लिए हामी भरा तो वही वो हमने बता दिया कि अब ये दौर ख़त्म हो गया बाबा, अब ये नहीं है तुम्हारा टाइम, तुम्हारा टाइम, तुम्हारा वक्त ख़राब हो चुका है। लेकिन माने नहीं, इन्हों चले गए वहाँ पे। जाने के बाद इनको इतनी बेइज्जती से गुजारने पड़ रहे हैं दिने। अब इन्होंने निकल के होटल से सिक्योरिटी है वहाँ पे, हालांकि इतनी, लेकिन अवाम उनसे उससे ज़्यादा है। अब करे तो क्या करे, खामोश बैठे भी है। अमेरिका भी कुछ भी नहीं कर सकती, जबकि अमेरिका भी कोई दूध की धुले भी नहीं है, आप लोगों को अच्छी तरह पता है। अब ये हमारे जो प्राइम मिनिस्टर को जिस तरीके से चप्पलों और जूतों के हारों से स्वागत किया जा रहा, उनके पुतलों के ऊपर पुतले जलाए जा रहे और उनको जो लिखा जा रहा है वहाँ पे एक आतंकवादी चेहरा समझे, एक टेररिस्ट फेस बोल के वो किया गया। अब वहाँ की मीडिया के अंदर इतनी बेइज्जती हो रही है हमारे देश के प्रधानमंत्री की। अब ये हम क्या सोचे क्या करें, हमको खुद समझ में नहीं आ रहा। और हमारे देश की गोदी मीडिया तो बड़ी परेशान है, बड़ी उस पर, लेकिन फिर भी अभी भी सच्चाई बताने से कासिर है, क्योंकि ये अभी भी छुपा रही है, अभी भी गुमराह कर रही है देशवासियों को कि क्या हो रहा है इनके साथ, कितनी बेइज्जती झेल रहे हैं इन्हों, इनको कौन सा सलूक इनके साथ किया जा रहा, कैसा इनको जो कीड़े मकोड़ों की तरह देखा जा रहा है, इनको एक झुंगूर से मानंद उस तरीके की इनकी वो मिली। और यहाँ तक कि जो उनके साथ जो गए थे उनकी टीम के, उसमें से सत्रह जने वापस आ चुके हैं, क्योंकि ये बेइज्जती बर्दाश्त नहीं हो रही वो लोगों को। अब उन लोगों को अपनी जान बचाने की लगी थी, ऐसा ना हो जाए कि कुछ हमारे साथ गलत हो जाए। वो लोग वहीं पे उसको छोड़ दे के जो है सो अरे जा भाई तू जा बोल के छोड़ के आ गए। अब हो सकता है इन्हें आने के बाद कैबिनेट से उनको निकालेगा, निकाल के दूसरी दूसरों को जिम्मेदारी देगा। लेकिन अब यानी मेरे को ये एक सवाल है मेरे भाई, अब जिस तरीके से देखो जो बेइज्जती जो हो रही है प्रधानमंत्री की, अब इससे हमारा देश कितना बेइज्जत हो रहा है ये हम जानते हैं। देशवासी जो देश से सच्ची लगन है, सच्ची मोहब्बत करते हैं, उन लोग को ये बारीकी से देखना पड़ता है कि ये हमारे देश के, क्योंकि क्या कुछ भी हो इन्हें, लेकिन देश का प्रधानमंत्री है, इस तरीके से हम बर्दाश्त तो नहीं कर सकते। लेकिन ये हो क्यों रहा है, ये मसला तो ये है क्योंकि हमारे देश का आन बान शान, हमारा देश का वक़ार हमको सबसे आगे रखना है। जिस तरह हम मुसलमान होने पर फ़ख्र महसूस करते, उसी तरह एक भारतीय होने पर भी फ़ख्र महसूस किया जाता। लेकिन इन पापियों की वजह से आज हमारी इतनी बेइज्जती हो रही है कि हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमने इतनी कोशिश की इन चीज़ों से बचने के लिए, आज हमको कहीं पे भी सर दिखाने की, सर उठाने की हैसियत नहीं रही, क्योंकि इसने और इसकी पार्टी ने इतनी बेइज्जत किया है, हम मुसलमानों को इतना रुसवा किया है कि हम अल्फाजों में बयान भी नहीं कर सकते। बहरहाल, बहरल कैफ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, अब इन्हें वादे तो बड़े बड़े कर रहा मैं जाने के बाद, मैं यहाँ पहुँचने के बाद, भारत पहुँचने के बाद मैं ऐसा कर दूंगा, वैसा कर दूंगा, जितने भी ये गलत करे हैं मुसलमानों के साथ, मेरे को तो कुछ पता नहीं है, मैं इन चीज़ों में कोई दिलचस्पी नहीं रखता, मैं मेरे को पता तक भी नहीं है। लेकिन यहाँ पे देखने के बाद सीएनएन पे, बीबीसी पे मेरे को एक अजीब सा महसूस हो रहा, कौन से भी लोगों के साथ, कौन से भी देश में इतना अत्याचार नहीं होना चाहिए। ये अपनी ऐसी बात करने पे मजबूर हो गया, लेकिन ये वहाँ से जान बचा के वापस आना चाह रहा है। मैं आप लोगों को बता दूं, लेकिन वो तो खैर बचेगी, क्योंकि एक देश का, कौन से भी देश का, चाहे छोटे से छोटे देश का भी प्रधानमंत्री को जाता है दौरे पे, तो दौरे की जहाँ पे जाता है उनकी जिम्मेदारी हो जाती है, उसकी जान, उसकी हर वो चीज़ की जिम्मेदारी उनको देखना पड़ता है। बहरहाल इतनी बेइज्जती झेलने के बाद जब ये आएगा वापस, तो इसके साथ ये ये लोगों के साथ जो मंत्रियां छोड़ के भाग के आ गए इसको, ये लोगों के साथ क्या करता है ये। और फिर जिस तरीके से बोल रहा है कि जो ज़्यादती करे हैं मुसलमानों के साथ, जो मसाजिद पे बुलडोज़र लगाए हैं, जितना मुसलमानों को अज़ियतें दी गई है, उन सारों के ख़िलाफ़ मैं एक्शन लूँगा, मैं एक कमेटी तश्कील दूंगा, मैं ये दूंगा, मैं वो दूंगा। इसके सब हवाई बातें हैं, जुमलेबाजी के अलावा और कुछ नहीं है। ये एक ऐसा डरावनी ख्वाब है, ये एक ऐसा डरावनी चेहरा है, ये इसने खुद कराया सोए। जितना जुल्म जो हुआ है मुसलमानों के ऊपर, जितने घरें उजड़े हैं मुसलमानों के, जितने परिवार उजड़े हैं मुसलमानों के, जितने मसाजिद पे बुलडोज़र लगा है मुसलमानों के, जितने इबादत गाहों को नुकसान पहुंचा है, वो सब चीज़ों में ये जिम्मेदार है। इसके बगैर इशारे के, बगैर इसके सिग्नल के कुछ होने वाला नहीं है। जब तक ग्रीन सिग्नल नहीं पड़ता, जब तक गाड़ी नहीं जाती, वैसे ही ये इसके हाथ में बागडोर पूरी इसके हाथ में। वहाँ पे जो भी बोल रहा है गलत बोल रहा है। हमको अफसोस ये चीज़ का हो रहा है, इसके साथ जो हो रहा है उसका अफसोस नहीं है, इसके साथ जो जुड़े हुआ है हमारे भारत का नाम जुड़े हुआ है।
अब सारी दुनिया में एक ही चर्चा बने हुआ है, एक देश का प्रधानमंत्री, भारत के प्रधानमंत्री के साथ अमेरिका की रोडों पे, अमेरिका की गलियों में, अमेरिका के सड़कों पे इतने ख़तरनाक मुजाहरे चल रहे हैं, इतने डेंजर मुजाहरे चल रहे हैं। ये दिखाया जा रहा, ये बताया जा रहा, सीएनएन पे प्राइम टाइम बना दिया गया है, वही चल रहा, बीबीसी पे वही चल रहा, अल जजीरा पे वही चल रहा। अब इन सारे चीज़ों की जिम्मेदार हमारी आधी गोदी मीडिया है। ये गू की मीडिया, ये टट्टी मीडिया में ज़री भी इंसानियत रहती तो ये देशवासियों को सच्चाई दिखाती। अफसोस हमको हो रहा है क्योंकि इसका नाम जुड़े हुआ है हमारे देश के साथ, हमारे अजीम वतन के साथ। तो जितनी तकलीफ हमको हो रही है भला ये गोदी मीडिया को भी नहीं होगी, क्योंकि इनको खुद पता था कि इनके साथ ये होना है, ये इसके साथ होगा ये। लेकिन लंच करने गए, लंच पे जो है सो इस्तकबाल किया गया, इतने तोपों की सलामी दी गई, इतने लोग परेड किए, ये ये दिखाया जा रहा। लेकिन बाहर रोडों पे, सड़कों पे, गलियों में, शहरों में जो दिख जो हो रहा है वो दिखाने से खासिर है। लेकिन मैंने रखा है एक मिनट पाँच सेकंड का, ताकि आप लोग देखो कि क्या हो रहा है हमारे देश की, कितनी साख गिर रही है, कितना हमारा देश बदनाम हो रहा है, क्या क्या हो रहा है हमारे देश के साथ। ये लोग, ये जानना आप लोग बहुत ज़रूरी है। ये तो देखो भाई मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, ये तो होना ही था, ये चीज़ तो होनी ही थी, ये तय थी कि ये वक्त तो आना है, इनका अंत तो ज़रूरी है, इनका खात्मा तो होगा। अब ये वक्त भी आ चुका है, खात्मा भी हो रहा है इनका, अब इनका सफाया हो रहा है। तो मैं यही कह दूंगा आप लोगों को, मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, ये सब दुआओं का असर है, आप लोगों की इबादतों का असर है। आप लोग जो गिड़गिड़ा के जो अल्लाह से मांगे हैं, ये उसका सिला है जो आप लोगों को मिल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसे ही इन्हों बेइज्जत होते रहेंगे, बेआबरू होते रहेंगे, किसी को मुंह दिखाने की इनकी सूरत नहीं रहेगी। और इंशाअल्लाह ताला हमारा देश पहले के वैसा खिलेगा इंशाअल्लाह ताला, जैसा एक फूल खिलता है ना वैसा खिलेगा हमारा अजीम वतन इंशाअल्लाह। अब थोड़े से दिन की बात है, अब इनका जाना तो लगभग तय है, लगभग तय है, वो तो हो चुका है, उनको खुद भी मालूम है, लेकिन फिर भी अभी भी दिखावे की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, दिखाने दो इंशाअल्लाह, कोई मसला नहीं है। दुआओं में याद रखिए, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के काम पे अमल करिए और अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम।